पीम मोदी का संसनी खेज बयान किस पर लगाया सुपारी देने का आरोप उनकी छवी को कौन कर रहा धुमिल ये ठान कर बैठे है और पब्लिक ली बोले भी है और उन्होंने अपना संकल पर गोशित किया है क्या किया है उन्होंने अपना संकल पर गोशित किया है हम मोदी की छवी को दुमिल करके रहेंगे इसके लिए इन लोगों ने बाती बाती के लोगों को सुपारी दे रखी है और खुद भी मोर्चा समाले हुए है इन लोगों का साथ देने के लिए कुछ लोग देश के भीतर है और कुछ देश के बाहर भी बैड़ कर अपना काम कर रहे है कि लोग लगातार कोशिश करते रहे हैं कि किसी तरह मोदी की इमेज को दुबिल कर दें लेकिन आज बारत के गरीब भारत का मद्यंपर्ग भारत के आदिवासी बारत के दलित पिछडे हर भारतिय आज मोदी का सुरक्षा कवच बना हुआ है और इसी लिए इसी लिए ये लोग बोखला गए हैं ये लोग नए नए पैंतरे अपना रहे हैं दोजार चौदा में उन्होंने मोदी की इमेज मोदी की छबिल दुमिल करने का संकल्प लिया अब इन लोग ने संकल्प ले लिया है मोदी तेरी कबर रखु देगी इनकी साजिसों के बीच आपको हर देश वासी को देश के विकास पर ध्यान देना है राष्टन निर्मार पर ध्यान देना है हमें विक्सित भारत में मद्द प्रदेश की भुमिका को और बढ़ा रहा है ये नई बंदे भारत एक्ष्प्रेस इसी संकल्प का ही एक हिस्सा है आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ये बाते उस समय कहीं जब वे भुपाल में एक जन सभा को संबोधित कर रहे थे इस से पहले प्रधानमंत्री मोदी ने भुपाल में देश की ग्यारवी वंदे भारत ट्रेंड को हरी जंडी दिखा कर उसकी शुरुवात की इस दौरान उनके साथ मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री शिवरास सिंग चौहान भी मौजूद रहे पीम मोदी ने भुपाल के रानी कमलापती रिलवे स्टेशन से इस ट्रेंड को हरी जंडी दिखा कर रवाना किया उन्होंने खुद भी इस ट्रेंड में यात्रा की इस यात्रा में उन्होंने ट्रेंड में सवार बहुत से लोगों से मुलाकात भी की प्रधारमंत्री मोदी को अपने बीच पाकर लोग खासे उत्साहित दिखाई दिये इस खबर में फिलालित रहें बाकि अप्डेट्स के लिए बने रहें वन इंडिया हंदी की साथ